नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आइए जानते हैं। बस इसकी राख के साथ आपको दो रुपए की दही यूज करना है। हर तरह की बवासीर से आप तीन दिन में ही छुटकारा पा सकते हैं। यह है आज का टॉपिक, आइए इसी बारे में जानते हैं। यदि आज के इस दौर में हमारी दिनचर्या के कारण से हमारा शरीर काफ़ी रोगों से ग्रस्त हो जा रहा है, आज का हमारा खान पान भी हमारे शरीर को पूरी तरह से स्वस्थ रखने में समर्थ नहीं है, अपितु इसी खान पान के कारण से हमारे शरीर को काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। दिन भर ऑफिस में कुर्सी पर बैठे रहने के कारण या फिर काम करने के कारण से कई लोग बवासीर जैसे रोगों की चपेट में आ जा रहे हैं। ज़्यादातर लोगों को इस रोग की शिकायत रहती है, परंतु इस पे खुले तौर पे चर्चा करने से बचते हैं। जब यह रोग चरम सीमा पर पहुंच जाता है तभी लोग किसी डॉक्टर या वैद्य के पास जाते हैं। यदि आपको भी लगता है कि आप में से भी इस रोग के शुरुआती लक्षण हैं अथवा इस रोग से बचाव के लिए आप भी इन तरीकों को एवं विधियों का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, आपको फ़ायदा होगा। सबसे पहले आपको बताते हैं कि शारीरिक तौर से आप इस रोग से कैसे बच सकते हैं। यदि आपकी जॉब में ज़्यादा समय तक आपको एक ही जगह पर बैठना पड़ता है तो आप ध्यान रखें कि कुर्सी पर ज़्यादा समय तक बैठे ना रहें। 30 से 40 मिनट में अपनी कुर्सी से उठ के ऑफिस में एक दो मिनट चहलकदमी ज़रूर करें। ऐसा करने से आपके पिछले हिस्से में नमी में कमी आएगी और आपको आराम भी मिलेगा। बवासीर का सबसे सटीक और सरल उपाय है नारियल की भूसी, नारियल के बाल। जी हाँ, इस विधि में आपको सबसे पहले एक बाल वाला नारियल लेना है, फिर उसके सारे बालों को निकाल कर अलग कर लेना है। अब इन बालों को यानी कि नारियल की भूसी को एक स्टील के बर्तन में रखकर जला दें। जब ये बाल पूरी तरह से जल जाएं तो हाथों से इसकी राख को मसल कर एक कटोरी में रख लीजिए। अब एक गिलास में ताज़ा दही लीजिए और तीन ग्राम लगभग एक एक चम्मच नारियल की भूसी की जली हुई राख को दही में डाल लीजिए। अब अच्छे से दही और राख को मिला लीजिए आप, जब तक इसका रंग हल्का स्लेटी न हो जाए। हल्का स्लेटी होने के बाद इस मिश्रण को पी जाइए। यह उपाय आपको सिर्फ एक बार ही करना है। इस मिश्रण का आपको एक ही दिन में तीन बार सेवन करना है, इसीलिए एक दिन पहले ही रात को आप सारी व्यवस्था सुनिश्चित कर लें। सुबह के नाश्ते के एक घंटे पहले, दिन के खाने के एक घंटे पहले या एक घंटे बाद, और ऐसा ही रात को या शाम के समय करना ज़रूरी है। याद रहे कि इस मिश्रण को पीने से एक घंटे पहले और एक घंटे बाद तक कुछ भी ना आपको खाना है और ना ही पीना है। जी हाँ, इस उपाय से आपको बवासीर के रोग से अवश्य ही बहुत आराम मिलेगा। एक बात और बहुत ही ध्यान रखने वाली होती है इसमें, बवासीर का मुख्य कारण होता है अपचन और कब्ज। जी हाँ, तो हमेशा याद रखें कि खाने के साथ दही अथवा छाछ का सेवन जरूर करें और सुबह निवृत्त होने से पहले यानी कि नित्य क्रिया से निपटने से पहले हल्का गुनगुना पानी अवश्य पिएं। ऐसा करने से आपको कब्ज की समस्या नहीं रहेगी और आपका पेट सदैव साफ रहेगा। और अगर आपका पेट साफ रहेगा, इजली स्टूल होगा, तो फिर आपको समस्या नहीं होगी बवासीर की। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।